Hi friends, welcome to IAS corridor and this is Nitesh Sharma. और आज हम आपके लिए लेके आए हैं geography विद यू सीरीज का Lecture नंबर 35। देखिए फ्रेंड्स, जो Lecture नंबर 35 है ये आपका Lecture नंबर 1 होने जा रहा है। किसका? Indian Geography का। आज के लेक्चर से हम Indian Geography का स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए पहले यहाँ पे आपको वर्ल्ड मैप दिखता था, लेकिन आज यहाँ पे आपको Indian Geography का, अ, इंडियन, इंडिया का मैप दिख रहा है। तो आज से हमारा Indian Geography स्टार्ट होता है। चलिए देखते हैं फर्स्ट लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे इंडिया की ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे, इंडिया कहाँ सिचुएटेड है, कौन से लैटिट्यूडनल लोकेशन क्या है, उसकी लॉन्गिट्यूडनल लोकेशन क्या है। फिर इंडिया के सारे बॉर्डर्स देखेंगे कि मेनलैंड इंडिया का बॉर्डर कितना पड़ता है, टोटल इंडिया का बॉर्डर कितना है, मैरीटाइम कितना है, लैंड वाला बॉर्डर कितना है। और फिर उसके बाद हम इंटरनेशनल बॉर्डर्स देखेंगे कि कौन कौन सी, आ, कंट्री से इंडिया का लैंड बॉर्डर टच होता है। और ठीक है, एक श्रीलंका आता है, ठीक है, जो ओशन में पड़ता है, उससे भी इंडिया के आपके बॉर्डर्स हैं। ठीक है, देखेंगे फिर कौन कौन सी स्टेट कौन कौन सी कंट्री से आपके बॉर्डर टच करती हैं, और थोड़े बहुत इश्यूज भी देखेंगे कि कौन कौन सी कंट्रीज के साथ इंडिया के क्या क्या इश्यूज हैं। चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूं कि हम, आ, ये Indian Geography कहां कहां से कवर करने वाले हैं। सबसे पहला तो आपका एनसीईआरटी जो है आपकी इंडिया, इंडियन फिजिकल Geography की, उसके बाद जो आपकी खुल्लर है, ठीक है, वहां से खुल्लर से भी उठाया है हमने कुछ कंटेंट। उसके बाद फिर हम, आ, माजिद हुसैन, माजिद हुसैन भी देखेंगे यहाँ पे, माजिद हुसैन से भी आपको कुछ मिलने वाला है। और एट लास्ट आपका देखिए, अ, इंटरनेट तो है ही, बहुत सारे ऑनलाइन सोर्सेज हैं लाइक विकी हो गया, तो यहाँ से हम ये सारा आपका Indian, अ, Geography आपको कराएंगे। सबसे पहले हम ज्योग्राफिकल एक्सटेंट देखेंगे कि इंडिया हमारे पूरे वर्ल्ड में कहाँ लाई करती है। देखिए अगर हम ये आपका नॉर्थ है, नीचे आपका यहाँ पे साउथ है, this is your east and this is your west. ठीक है, अगर हम आपका नॉर्थ से साउथ की बात करते हैं तो ये देखिए नीचे से अगर हम जाएंगे तो eight degree, eight degree four minutes north से लेके ये कहां तक जाता है आपका साउथ से लेके eight degree four minute south से लेके आपका 37 डिग्री 6 मिनट्स नॉर्थ तक इंडिया एक्सटेंड करता है। यानी कि अगर हम कन्याकुमारी से ऊपर बिल्कुल ऊपर अटमोस्ट पॉइंट ऑफ कश्मीर देखते हैं तो 8.4 डिग्री साउथ से लेके आपका कहां तक जाता है, आ, 37 डिग्री, आ, 6 मिनट्स नॉर्थ तक आपका ये एक्सटेंड करता है। उसके बाद हम आपका देखेंगे जो इसका ईस्ट टू वेस्ट स्ट्रेच है वो कितना है। यहाँ देखिए, ये देखिए आपका गुजरात रन ऑफ कच्छ जो कि आपका वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है, यहाँ पे आपकी कौन सी, आ, लॉन्गिट्यूड है फ्रेंड्स, यहाँ आती है आपकी 68 डिग्री पॉइंट, आ, सेवन ईस्ट लॉन्गिट्यूड, और ये कहां तक एक्सटेंड करता है आपका 97 डिग्री, आ, 25 मिनट्स ईस्ट लॉन्गिट्यूड तक एक्सटेंड करता है। देखिए आपको पता है इंडिया से आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है, और कौन-कौन सी स्टेट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर देता है इंडिया को, टू ऑलमोस्ट इक्वल हाफ्स कह सकते हैं हम उसको, उसमें डिवाइड करता है। जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर वाला पार्ट है ना फ्रेंड्स, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल पार्ट बोलते हैं। ये हो गया आपका सब ट्रॉपिकल पार्ट, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर वाला पार्ट है, और जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे वाला पार्ट है, यहाँ आपको ये ट्रॉपिकल पार्ट है आपका। ठीक है फ्रेंड्स, ये कौन सा है आपका ट्रॉपिकल पार्ट है। उसके बाद हम एक चीज और देखेंगे, देखिए ये आपके जो फ्रंट, यहाँ पे आपके जो पूरा की पूरा जो आपके जो कोस्ट लाइन है आपकी, जहां इंडिया का वाटर्स है, वो आपका 7500 किलोमीटर्स का है। ठीक है, और जो लैंड बॉर्डर है, लैंड फ्रंटियर है आपके, वो आपके 15,200 किलोमीटर के हैं। अब जो कोस्ट लाइन है आपकी, इसमें आपका इंडिया का मेनलैंड भी है और आपके आइलैंड जो हैं, इंडिया के दो आइलैंड है ना, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप, वो आइलैंड्स की कोस्ट लाइन भी इंक्लूडेड है। इसमें आपको इतना समझ में आया? ऊपर से मैंने आपको एक बात और बताई, जब हम इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पढ़ रहे थे तो मैंने वहां आपको बताया था कि जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के लिए रेफरेंस जो लॉन्गिट्यूड यूज की जाती है वो आपकी कौन सी की जाती है, वो आपकी 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट लॉन्गिट्यूड को हम रेफरेंस मानते हैं। और आप सबको पता होगा कि अगर हम वेस्ट से ईस्ट तक देखते हैं तो यहाँ पे टू आवर्स का डिफरेंस होता है। कितने आवर्स का डिफरेंस है? टू आवर्स का डिफरेंस है। सन सबसे पहले राइज करता है आपका ईस्ट में, ठीक है, और टू आवर्स बाद आपकी कहाँ आएगी, जो रन ऑफ कच्छ है आपका वेस्ट में, वहां आपकी सनरेज पड़ेंगी, तो वहां सन उगेगा, राइज करेगा। उसके बाद हम यहाँ देख लेते हैं कि कहां से कहां क्या एक्सटेंट है इंडिया की आपकी। जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, देखिए बहुत सारी कंफ्यूजन होती है इसमें कि सदर्न मोस्ट पॉइंट कंट्री का, हमारी इंडियन कंट्री का क्या है, तो वो है हमारा पिग्मेलियन पॉइंट, या उसे हम इंदिरा पॉइंट भी कहते हैं, जो फ्रेंड्स आपका पड़ता है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में। और ये कहां पे सिचुएटेड है, इसकी लोकेशन है six degree forty five minutes north latitude. कहां पे six degree forty five minutes north latitude पे सिचुएटेड है आपका। और नॉर्थ साउथ एक्सटेंट देखेंगे अगर इंडिया की, तो ये कहां से होगा, इंदिरा कॉल। इंदिरा कॉल आपका कहां पे है, कश्मीर में है फ्रेंड्स। ये पॉइंट आपका बिल्कुल टिप जो है आपका टॉप है कश्मीर का, वहां इंदिरा कॉल है, ठीक है। टू कन्याकुमारी, इंडिया का ये देखिए मेन लैंड का एक्सटेंट बता रहा है, इसमें आइलैंड्स आपके इंक्लूडेड नहीं है, मेन लैंड, ठीक है। तो एक इंडिया कॉल यानी कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक आपका कितना एक्सटेंट है, आपका 3214 किलोमीटर एक्सटेंट है पूरा। अगर हम ईस्ट टू वेस्ट विड्थ की बात करते हैं तो रन ऑफ कच्छ गुजरात में बिल्कुल वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है जो इंडिया का, उससे लेके अरुणाचल प्रदेश तक जो ईस्टर्न मोस्ट आपका स्टेट है इंडिया का, वहां का ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट, उसकी जो विड्थ है आपकी 2933 किलोमीटर्स है। अब जो इंडिया का पूरा एरिया है आपका 32, आ, ये देखिए बत्तीस लाख, thirty two lakhs eighty seven thousand two hundred and sixty three square kilometres, इतने एरिया में इंडिया आपका फैला हुआ है। इंडिया आपका सेवंथ लार्जेस्ट कंट्री है पूरे वर्ल्ड का। और अगर देखा जाए कि टोटल जितना भी पूरा वर्ल्ड में सरफेस एरिया है उसका इंडिया के पास कितना है, तो वो इंडिया के पास 2.4% है। चलिए मैं आपको ये जो पिग्मेलियन पॉइंट है या इंदिरा पॉइंट है इसको भी दिखाता हूँ, इसकी लोकेशन दिखाता हूँ। लोकेशनल एक्सटेंट अब अगर हम इंडिया की देखते हैं, देखिए फ्रेंड्स मैं, मैंने आपको बताया था ना, ये देखिए यहाँ पे कश्मीर से लेके पूरा राजस्थान, देन गुजरात, देन नीचे तक आता है, ठीक है। तो यहाँ से लेके पूरा ऊपर से लेके देखिए, जब हम बात करते हैं आपकी, ये जो आपका नॉर्थ दिख रहा है, यहाँ नॉर्थ दिख रहा है, ठीक है, लेकिन ये तो आप साउथ बोलते हैं ना, इंडिया का साउथ है और ये इंडिया का नॉर्थ है, ठीक। तो मैं अब आपको बताता हूँ यहाँ पे लोकेशन की जब हम बात करते हैं तो नॉर्थ नॉर्थ की क्यों बात करते हैं। देखिए जो इक्वेटर कहाँ है, इक्वेटर तो इंडिया के नीचे लाया करता है ना, ये इक्वेटर है। इक्वेटर के ऊपर जो भी आपकी लैटिट्यूड्स होंगी वो तो सारी नॉर्थ में होंगी ना, तो जो इंडिया की लोकेशन आएगी यहाँ से लेके ये वाला जो पॉइंट है कन्याकुमारी का, ये 8.4, ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेके अगर आप कश्मीर तक जाते हैं तो वहां पे कश्मीर पे India call, Indira call, sorry Indira call जो पॉइंट है कश्मीर में, कश्मीर के टॉप पे, वो आपका 37 डिग्री 6 मिनट्स नॉर्थ लैटिट्यूड में लाई करता है, तो ये उसकी एक्सटेंट हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम इसकी बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो ये आता है आपका 68 डिग्री 7, अ, मिनट्स ईस्ट से लेके 97 डिग्री 25, अ, मिनट ईस्ट तक, यानी कि ये हमारे पास रन ऑफ कच्छ से लेके आपका पूरा अरुणाचल प्रदेश तक की एक्सटेंट दी हुई है। फ्रेंड्स इन दोनों का आप जो एक्सटेंट है, इन दोनों का डिफरेंस देखिए, इसका डिफरेंस देख लीजिए, इसका डिफरेंस देख लीजिए, आपका ऑलमोस्ट सेम मिलेगा, यानी कि जो नॉर्थ टू, अ, साउथ आपकी और, अ, थोड़ा बहुत डिफरेंस है बस, यानी कि जो आपकी पूरा इंडिया में अगर नॉर्थ टू साउथ एक्सटेंट देखेंगे, लैटिट्यूड देखेंगे वहाँ, तो पूरा नॉर्थ में काउंट होगा हमारे पास, क्योंकि इक्वेटर से ऊपर नॉर्थ और इक्वेटर से नीचे साउथ वाली लैटिट्यूड्स होती हैं, ठीक है। और अगर हम आपका, अ, लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट की बात करेंगे तो यहाँ पे आपका ईस्ट ही आएगा। ये आई होप ये आप वाला पार्ट आप समझ गए होंगे। चलिए अब मैं आपको इंदिरा पॉइंट जो मैंने बताया था कि जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है आपका इंडिया का, वो बताता हूं। देखिए अगर इंडिया का सदर्न मोस्ट पॉइंट पूछा जाता है, किसका southern most point of India, तो कौन सा होगा, वो आपका होगा इंदिरा पॉइंट, ठीक है, पिग्मेलियन पॉइंट। यहाँ देखिए ये आपका क्या है, ये इंदिरा पॉइंट है, और ये कहाँ पड़ता है आपका, ये अंडमान और निकोबार आइलैंड में पड़ता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये देखिए एक विलेज है एक इंदिरा पॉइंट, जो कि आपका बिल्कुल सदर्न मोस्ट विलेज है इंडिया का, ठीक, वो उसको हम पिग्मेलियन पॉइंट या फिर इंदिरा पॉइंट कहते हैं। यहाँ पे आप इसकी लोकेशन देख लीजिए, पूरे जो आपके बे ऑफ बंगाल में जो आइलैंड्स हैं अंडमान एंड निकोबार, तो नीचे वाला निकोबार जो आइलैंड है आपका, वहां पे इंदिरा पॉइंट पड़ता है। Indira Point, southern most point of India's territory, is a village in Nicobar district. ये निकोबार डिस्ट्रिक्ट है और आइलैंड कौन सा है, ग्रेट निकोबार आइलैंड के निकोबार डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है ये, ठीक। और it is located in Great Nicobar tehsil.
फ्रेंड्स, एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आपको सदर्न मोस्ट पॉइंट पूछा जाता है किसका, इंडिया के मेनलैंड का, इंडिया के मेनलैंड का अगर आपको सदर्न मोस्ट पॉइंट पूछा जाता है तो फिर वो आपका क्या होगा, वो होगा आपका कन्याकुमारी। ठीक है, क्योंकि पूरे साउथ में आपका क्या पड़ता है, कन्याकुमारी पड़ता है। तो इंडिया का अगर मेनलैंड, जो इंडिया का मेनलैंड है, एक बात ध्यान रखिए, जो इंडिया का मेनलैंड है ना, उसमें हम इंडिया के जो टेरिटरी, इंडिया का जो पार्ट है वही इंक्लूड करेंगे, इसमें हम आइलैंड वाला पार्ट इंक्लूड नहीं करते। अगर मेनलैंड की बात करते हैं तो आइलैंड वाला पार्ट इंक्लूड नहीं करते हैं, और इंडिया की टेरिटरी की पूरी इंडिया की बात करते हैं तो इसमें हमारे दोनों की दोनों जो आइलैंड है वो भी इंक्लूड किए जाते हैं। इंडिया टेम्परेट है या ट्रॉपिकल कंट्री है? ठीक है, temperate part north of the Tropic of Cancer is twice the area of tropical part. It is a tropical country. From rest Asia by Himalayas, climate is dominated by the tropical monsoon and temperate air masses are blocked by Himalayas. ये लिख लेते हैं, काम आएगा।
उसके बाद जो आपकी सेटलमेंट्स हैं, एग्रीकल्चर है, और जो हमारे पास प्राइमरी इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो सारी क्या है, नेचर, वो सब हमारे पास ट्रॉपिकल है नेचर। फ्रेंड्स चलिए एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है यहाँ पे कि जो हमारे पास इंडिया का क्लाइमेट है, ठीक है, इंडिया का जो हमारे पास क्लाइमेट है वो कैसा है, इंडिया कैसी कंट्री है, ठीक है। तो आंसर क्या है इसका, इंडिया का क्लाइमेट आपका ट्रॉपिकल। इंडिया क्या है, एक ट्रॉपिकल कंट्री है और इंडिया का क्लाइमेट ट्रॉपिकल मॉनसूनल क्लाइमेट है। कैसा है, ट्रॉपिकल मॉनसूनल क्लाइमेट है इंडिया का, और इंडिया कैसी है, ट्रॉपिकल कंट्री है। बट अब अगर आप यहां देखेंगे जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, इससे ऊपर हम जाते हैं तो जो पूरा इंडिया का एरिया है ये कौन सा है आपका, सब ट्रॉपिकल एरिया है, और इसको हम टेम्परेट एरिया भी कह सकते हैं एक तरह से। क्या बोल सकते हैं, टेम्परेट एरिया भी कह सकते हैं। बट जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे वाला एरिया है वो तो आपका ट्रॉपिक्स में लाया करता है, तो वो तो बिल्कुल ट्रॉपिकल हुआ। तो यहाँ ये जो वाला एरिया है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे, ये तो बिल्कुल आपका कैसा होगा, ये आपका ट्रॉपिकल ही है। बट जो ऊपर वाला एरिया जो नॉर्दर्न स्टेट्स है इंडिया की, वहां पे सब ट्रॉपिकल एरिया है, टेम्परेट एरिया भी कह सकते हैं क्योंकि माउंटेन्स है, आइस भी वहां देखने के लिए मिलती हैं। बट इसका सबसे ज्यादा रीजन क्या है, देखिए यहां आपको क्या देखने के लिए मिलता है, यहां आपके हिमालयाज हैं। ये क्या है फ्रेंड्स आपके, ये यहाँ पे आपके हिमालयाज हैं। और हिमालयाज क्या करते हैं आपके, जो ऊपर से हमारा यहां से ऊपर से ठंडी हवाएं आती हैं उनसे हिमालय हमारी कंट्री को प्रोटेक्ट करते हैं। हमारे जो नॉर्दर्न प्लेन्स हैं, नॉर्दर्न रीजन है कंट्री के, उनको प्रोटेक्ट करते हैं। जो आपके टेम्परेट एयर मासेस, जो आपके टेम्परेट एयर मासेस यानी कि कोल्ड एयर मासेस आपके नॉर्थ ऑफ द हिमालय से आते हैं, यानी कि हिमालय के ऊपर से आते हैं, उनको हिमालय क्या कर देता है, उनको हिमालय ब्लॉक कर देता है। और इसी वजह से जो हमारी कंट्री का नेचर, कंट्री का जो क्लाइमेट है, कंट्री कैसा कहलाता है, वो हमारे पास ट्रॉपिकल कहलाता है। और आपको तो पता है हमारी जो कंट्री का क्लाइमेट है वो उसे कौन डोमिनेट करता है, उसे आपका डोमिनेट करता है मॉनसून्स। कौन डोमिनेट करता है, उसे डोमिनेट करता है मॉनसून्स। तो इसलिए हमारी कंट्री का क्लाइमेट कैसा है, ट्रॉपिकल मॉनसूनल क्लाइमेट। कैसा है, ट्रॉपिकल मॉनसूनल क्लाइमेट कहा जाता है हमारी कंट्री का। सबसे बड़ी बात तो मैंने आपको बताई, जो ये हमारे पास टेम्परेट एयर मासेस है इनको ब्लॉक किया जाता है हिमालयाज के थ्रू, और ये हमारे पास नॉर्दर्न पार्ट में इतनी ठंडे, ठंडी हवाएं, जो ठंडा एयर मासेस है वो नहीं आ पाती है, इसलिए हमारे जो कंट्री का क्लाइमेट ओवरऑल उसे ट्रॉपिकल कहा जाता है, ट्रॉपिकल कंट्री माना जाता है पूरी इंडिया को। उसके बाद एक बात और देखिए, जो हमारे पास सेटलमेंट्स हैं हमारी कंट्री की, ठीक है, उसके बाद दूसरा जो हमारे पास एग्रीकल्चर है हमारे कंट्री का, तीसरा जो हमारे पास प्राइमरी इकोनॉमिक एक्टिविटी है हमारी कंट्री की, वो सारी तीनों चीजें क्या शो करती हैं, वो शो करती हैं कि हमारा जो क्लाइमेट है इंडिया का वो ट्रॉपिकल है नेचर में, क्या है, ट्रॉपिकल है। तो फ्रेंड्स आगे से आपसे कोई पूछता है तो with reason you can explain कि इंडिया का जो, इंडिया जो है ट्रॉपिकल कंट्री है, इंडिया का जो क्लाइमेट है वो tropical monsoonal type of climate है। फ्रेंड्स अगर आप, अ, यहाँ देखते हैं तो यहाँ क्या क्या है, देखिए सबसे पहले हम, अ, जो चाइना वाला है ना उसकी बात करते हैं। देखिए ये चाइनीज जिंगजियांग प्रोविंस है आपका, ठीक है। अब चाइनीज जिंगजियांग प्रोविंस से इंडिया को कौन सेपरेट करता है, ये जम्मू एंड कश्मीर। अगर आप इस जम्मू एंड कश्मीर के मैप को देख रहे हैं ना, तो इंडिया के पास कौन सा पार्ट है फ्रेंड्स, इंडिया के पास ये लद्दाख यहाँ पे और ये जम्मू कश्मीर। आपको जो ब्लू पोर्शन में दिख रहा है ना, यहाँ से लेके देखिए जहां मैं ड्रॉ कर रहा हूं अभी, यहाँ से लेके पूरा जहां पे ब्लैक डॉटेड लाइन आपको दिख रही है, ये पूरा इंडिया के पास अभी ये है, ठीक है, ये वाला पोर्शन है। बट इंडिया का तो पूरा जम्मू कश्मीर है, उसको ये देखिए अक्साई चिन, ये जो आपको नॉर्थ ईस्ट वाला पोर्शन दिख रहा है जम्मू कश्मीर का, इसको हम अक्साई चिन बोलते हैं। और ये अक्साई चिन किसने ऑक्यूपाई कर लिया है, ये चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया है। अब चाइना का जियांग, जो चाइना का प्रोविंस है, एक जियांग प्रोविंस है तिब्बत वाला, ठीक है। अब यहाँ पे चाइना ने क्या ऑक्यूपाई कर रखा है हमारे पास, चाइना ये देखिए लद्दाख है ना यहाँ पे, तो इसका जो ईस्टर्न, जो साउथ ईस्ट इसका जो, अ, पार्ट है वो भी चाइना ने south east part of Ladakh occupy कर रखा है, ठीक है। एक तो अक्साई चिन कर लिया, एक साउथ ईस्ट पार्ट चाइना का ऑक्यूपाई, इंडिया का ऑक्यूपाई कर रखा है किसने, चाइनीज ने लद्दाख का।
ठीक, अब यहाँ पे देखिए शाक्सगम वैली, ये वाली जो पार्ट है हमारे पास शाक्सगम वैली है, ये कौन सा पोर्शन है, ये देखिए ऊपर से यहाँ आ रहा है, ये पोर्शन आपको दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो शाक्सगम वैली है ये पहले आपका पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर आता था, पाकिस्तान के पास था, बट पाकिस्तान वालों ने शायद 1969 में इसे चाइना को सीड कर दिया, यानी कि चाइना को गिफ्ट में दे दिया कि आओ जी हम आपसे दोस्ती करेंगे और आप, हम आपको वो चीज दे रहे हैं जो हमारी है ही नहीं, बस हमने कब्जा कर रखा है उसके ऊपर, आप ये वाली वैली भी हमसे ले लीजिए। तो अब ये किसके अंडर है, ये चाइना के अंडर है, इसको बोलते हैं चाइना ऑक्यूपाइड, ठीक है। ये पाकिस्तान ने गिफ्ट कर दिया था चाइना को। और ये क्या है वैसे तो, ठीक है, ये पूरा इंडिया का पोर्शन है फ्रेंड्स, जो कि इन्होंने इलीगली, इलीगल तरीकों से ऑक्यूपाई कर रखा है। हमारे पास क्या बचता है, ये देखिए कश्मीर वाला पार्ट, यहाँ जम्मू है, यानी कि जम्मू और कश्मीर बचता है और लद्दाख ये वाला पार्ट बचता है। अगर अब हम पाकिस्तान की बात करते हैं, देखिए चाइना का ये तो हो गया आपका एक तरह से चाइना का जो वेस्टर्न सेक्टर पड़ेगा ये आपका, ठीक है। फिर चाइना के अगर मिडिल सेक्टर की बात करेंगे तो वहां उत्तराखंड वगैरह जो स्टेट्स है वो टच हो रही हैं। ईस्टर्न सेक्टर की बात करेंगे चाइना की तो भूटान के पास एक पॉइंट है जिसको हम तालू पास बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तालू पास। ये एक ट्राई जंक्शन है जहां पे आपका इंडिया, तिब्बत और म्यांमार का क्या होता है, आपका ट्राई जंक्शन बनता है। फ्रेंड्स आप सबको पता होगा हमारे पास एक चीज और है, एक मैकमोहन लाइन, ठीक है, मैकमोहन लाइन। ये मैकमोहन कौन थे? ये फॉरेन सेक्रेटरी थे कभी ब्रिटिश गवर्नमेंट के, जो ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट थी उसके फॉरेन सेक्रेटरी थे, और इन्होंने शिमला अकॉर्ड किया था तिब्बत वालों के साथ। ये 1913-1914 में शिमला अकॉर्ड हुआ था हमारा ग्रेट ब्रिटेन और तिब्बत के बीच में। किसके बीच में? ग्रेट ब्रिटेन प्लस तिब्बत के बीच में क्या हुआ था एक हमारा शिमला अकॉर्ड। शिमला अकॉर्ड हुआ था 1913 1914 में। तब से ये हमारे पास मैकमोहन लाइन आई जो कि इंडिया और चाइना को डिवाइड करती है ईस्टर्न सेक्टर में। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहां देखिए एक बात और, ये जो आपको यहाँ पे बाउंड्री दिख रही है ना, ये वाली जो बाउंड्री है बिल्कुल जम्मू कश्मीर की बाउंड्री, इसको हम क्या कहते हैं, ये रेडक्लिफ लाइन हम कहलाती है। क्योंकि जब इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन हुआ था तो ईस्टर्न पाकिस्तान जो कि आज नॉर्मल पाकिस्तान और जो वेस्ट हमारे पास ईस्टर्न पाकिस्तान जो कि बंगाल वाला है जो कि आज बांग्लादेश है उसका, और जो वेस्टर्न पाकिस्तान अभी है जहां पे आपके जो क्रिकेटर हैं वो उनके प्राइम मिनिस्टर हैं, तो ये वाला जो पाकिस्तान है यहाँ इसका जो बॉर्डर, ये वाला बॉर्डर दिया गया था, ये रेडक्लिफ ने डिमार्केट किया था। ठीक है, रेडक्लिफ एक ब्रिटिश के ऑफिसर थे तो उन्होंने डिमार्केट किया था, तो इसलिए इसका नाम क्या रेड क्लिफ लाइन हो गया था। और ऐसे जो बांग्लादेश का और इंडिया का बॉर्डर है उसका भी नाम रेड क्लिफ लाइन से ही फेमस है, क्योंकि रेड क्लिफ ने डिमार्केट किया था। अब अगर हम बात करते हैं जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये जो ग्रीन में आपको एरिया दिख रहा है ये गिलगिट बल्तिस्तान वाला पोर्शन है। कौन सा है? गिलगिट बल्तिस्तान वाला पोर्शन है। ये किसके पास है? ये पाकिस्तान के पास है। नीचे भी यहाँ देखिए ये वाला जो पोर्शन है ये भी अभी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड है। एक चीज अगर देखी जाए तो गुस्सा आता है कभी कभी देख के कि पाकिस्तान ने जो पीओके गिलगिट बल्तिस्तान और शक्सगम जो वैली है उसको जो कब्जा किया हुआ है वो 36% है। अक्साई चीन 19% है जम्मू कश्मीर के पूरा, और इंडिया के पास जम्मू कश्मीर का कितना पोर्शन है? 46% है। ये देखिएगा एक बार चेक कर लीजिएगा, शायद 46 या 49 है, ऐसा कुछ है। तो ये है पूरा इंडिया का, पूरा जम्मू कश्मीर का जो भी है हिसाब किताब। फ्रेंड्स देखिए, मैं Indian Geography आपको पढ़ा रहा हूँ तो वहाँ मैं आपको ये सारे मैप्स वगैरह तो पढ़ाऊंगा ही, लेकिन हम इतना डिटेल में नहीं जा पाएंगे, ठीक है। अगर आपको डिटेल में देखिए, डिटेल में मैं कहने का मतलब क्या है, हम डिटेल में पढ़ेंगे सारा, जो भी माउंटेन्स हैं आपकी, जो भी लेक्स वगैरह हैं, जितना भी Indian Geography के लिए रिक्वायर्ड है ना, जितना आपके एग्जाम के लिए रिक्वायर्ड है वो हम सारा पढ़ेंगे। लेकिन अगर आप बात करेंगे मैपिंग पोर्शन की, ठीक है, अगर आप बात करते हैं मैपिंग की, तो यहां और आपको डिटेल्स चाहिए होती हैं और छोटी-छोटी माइन्यूट डिटेल्स भी चाहिए होती हैं। अब IAS Corridor पे अभिनव सर के द्वारा, अभिनव सर के द्वारा एक मैपिंग का कोर्स चलाया गया है इलेवन रुपीज में, और अभी तक वहां नियर थ्री थाउजेंड एडमिशंस हो चुके हैं। फ्रेंड्स इलेवन रुपीज, इलेवन रुपीज में तो आजकल क्या कुछ क्या आता है फ्रेंड्स इलेवन रुपीज में, और कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है नहीं। ये मैं कहूंगा आप इस मैपिंग कोर्स को एक बार देखिए, ज्वाइन कीजिए इलेवन रुपीज में। यहाँ पे अभिनव सर इंडिया की स्टेट वाइज चार पांच लेक्चर अभी उसके आ चुके हैं, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर वगैरह उन्होंने कवर कराया है। तो वहां पे वो हर स्टेट के हिसाब से आपका जो उनके डांस है, ठीक है, हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं, टेम्पल्स हैं, देखिए पूरा कल्चर बता रहे हैं, डांस का, फूड का, कोई भी फेस्टिवल है, हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं, आपके मॉन्यूमेंट्स हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, ठीक है, टेम्पल्स बता रहे हैं उनके, सारी चीजें बता रहे हैं, आर्ट्स, आर्ट और कल्चर जो है पूरा एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक। उसके बाद पूरी geography, वहां क्या नेशनल पार्क है, बायोस्फीयर रिजर्व है, कौन सी हिल्स है, कौन सी रिवर्स है, माइन्यूट डिटेल्स में आपको लेके जा रहे हैं। तो मैं आपको कहूंगा जो Indian Geography मैं आपको पढ़ा रहा हूं एक बार वो कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि यहां भी मैं आपको बहुत सारा मैप कराने वाला हूं। प्लस आप वो geography अभिनव सर का मैपिंग कोर्स जो है वो ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद मैं आपको गारंटी देता हूं एक भी क्वेश्चन आपका पूरा मैपिंग का ऐसा नहीं होगा कि जो आप मिस कर पाएंगे। आप सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, चाहे वो यूपीएससी हो, चाहे वो किसी भी स्टेट का एग्जाम हो, सारे क्वेश्चन आपसे एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा और आपकी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी कि आप सारे मैपिंग के क्वेश्चंस कर पाएंगे। इस मैपिंग के कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए मैं एक एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूं, मैं बस सिर्फ आप लोगों के फायदे के लिए ये चीज बता रहा हूं, क्योंकि वो लेक्चर्स मैंने देखे हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में कवर कराया हुआ, आपका जीएस का बहुत ज्यादा पार्ट भी वहां कवर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये सब चीजें तो मैं आपको नहीं बताता क्योंकि अभिनव सर भी कराएंगे, बट ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो हमें तो कराना ही है। यहाँ देखिए पाकिस्तान जो ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये गिलगिट वाला एरिया है पूरा यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड। ये शाक्सगम वैली है, पाकिस्तान ने चाइना को दे दी थी, ठीक है। यहाँ पे आपका कौन सा है, के टू पीक है। यहाँ पे देखिए सियाचिन ग्लेशियर, सियाचिन ग्लेशियर को कौन कंट्रोल करता है? सियाचिन ग्लेशियर को इंडिया कंट्रोल करता है, इंडिया के पास है सियाचिन ग्लेशियर। उसके बाद अक्साई चीन वाला पार्ट आपको पता है। यहाँ पे फिर जो थोड़ा सा पोर्शन है इसका, ये भी यहाँ पे किसका, चाइना के पास है। फिर ये देखिए ये पूरा पीओके है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है। ये आपका कश्मीर वाला रीजन है, जम्मू आपका रजौरी है, यहाँ पे पुंछ है, ये देखिए कुपवाड़ा है। यहाँ पे आप न्यूज़ पे सुनते रहते होंगे डेली कि क्या है, यहाँ पे आपका पूरा फायरिंग होता रहता है, कभी टेररिस्ट मिलते हैं तो आर्मी का टेररिस्ट का आमना सामना होता रहता है। ये देखिए यहाँ पे लद्दाख, द्रास, कारगिल वाला एरिया है। और आप सबको पता है ये टू थाउजेंड नाइनटीन में, टू थाउजेंड नाइनटीन शायद मंथ पर कोई याद नहीं, अगस्त है या फिर अक्टूबर है, वहाँ पे क्या हुआ था, वहाँ पे 370 आर्टिकल को उन्होंने हटा दिया था गवर्नमेंट ने। जब 370 आर्टिकल हटा तो कश्मीर और लद्दाख दो अलग यूनियन टेरिटरी बन गई थी, ठीक है, दो यूनियन टेरिटरी बन गई थी। तो बस मेरा यही एक मोटिव था आपको दिखाने के लिए कश्मीर और आपका ये जो लद्दाख वाला पोर्शन है और क्या क्या चाइना के पास है, क्या आपका पाकिस्तान ने कब्जाया हुआ है। तो फ्रेंड्स अब हम पढ़ेंगे इंटरनेशनल बॉर्डर्स। देखिए जो आपके इंटरनेशनल बॉर्डर है चाइना के साथ सेकेंड लार्जेस्ट लगता है, सबसे ज्यादा किसके साथ बॉर्डर लगता है इंडिया का? बांग्लादेश। बांग्लादेश के साथ सबसे ज्यादा इंडिया का बॉर्डर टच होता है, ठीक है। तो सेकंड लार्जेस्ट बॉर्डर है, next only to its border with Bangladesh. Bangladesh की सबसे ज्यादा है। पांच जो इंडियन स्टेट्स हैं वो चाइना को टच करती हैं, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड हो गया, सिक्किम एंड then Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh में भी बहुत सारे इश्यूज चलते रहते हैं चाइना के, बोलता है हमारा है हमारा, बट इंडिया के पास है और इंडिया का ही है, ठीक है। चाइना की नीयत तो सबको पता है क्या है। दूसरा नेपाल, फाइव जो स्टेट्स हैं इंडिया की, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड सिक्किम, ये आपके नेपालीज बॉर्डर से टच करती हैं। जो नेपाल का बॉर्डर है ना, ये पोरस बॉर्डर है, ठीक है, अनरिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट है यहाँ गुड्स एंड पीपल की बिटवीन इंडिया एंड नेपाल, आपको पासपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ती है। और बहुत सारी जो इलीगल एक्टिविटीज होती हैं ना, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ड्रग ट्रैफिकिंग, वो भी यहाँ इस पोरस बॉर्डर के थ्रू होती है। जो मेजर पोर्शन है इंडो नेपालीज बॉर्डर का, वो runs in the east west direction, ऐसे चलता है नेपाल का direction, almost along the foothills of Shivalik ranges, याद रखना along the foothills of Shivalik ranges. तो ये हो गया आपका एक चाइना का, नेपाल का। देखिए इश्यूज तो बहुत सारे हैं चाइना और नेपाल के, बट वो आपके इंटरनेशनल रिलेशंस में आते हैं, हम उसमें ज्यादा नहीं जाएंगे। उसके बाद हम बात करेंगे आपका भूटान का, ठीक है, और पाकिस्तान का। क्वाइट पीसफुल, सबसे ज्यादा जो पीसफुल बॉर्डर है ना, सबसे ज्यादा कम इश्यूज है वो हमारे भूटान के साथ है, ठीक है। भूटान में आपको पता है ना हैप्पीनेस इंडेक्स है, तो और भूटान के साथ हमारे रिलेशंस भी अच्छे हैं, कोई बाउंड्री डिस्प्यूट नहीं है दो कंट्रीज के बीच में। जो बॉर्डर है 699 किलोमीटर का है और कौन कौन सी स्टेट से टच करता है, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल एंड सिक्किम। एक बार अपनी एटलस खोल लीजिए और ये सारी चीजें देख लीजिए, आपके दिमाग में बैठ जाएंगी, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद पाकिस्तान के साथ Indo Pakistan boundary is the result of partition of the country. मैंने आपको जो बाउंड्री बताई थी ना, वो रेड क्लिफ लाइन है, ठीक है, जो अभी पाकिस्तान ने कब्जाया हुआ है उसके जो अंदर वाली है वो तो सीज फायर करा दिया था यूएन ने वहां पे, तो वो रेड क्लिफ लाइन नहीं है। जो अभी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अगर आप अंदर देखते हैं और जो कश्मीर का जब बाउंड्री है वो रेड क्लिफ लाइन नहीं है। रेड क्लिफ लाइन जो है वो जो ओरिजिनल जो हमारा जम्मू कश्मीर जो इंडिया का मैप और पाकिस्तान के बीच वाली रेड क्लिफ लाइन है, क्योंकि इस जो डिलिमिटेशन कमीशन के जो चेयरमैन थे वो आपके साइरिल रेड क्लिफ थे, उनके नाम से ही इस लाइन का नाम दे दिया गया। चलिए अब हम पाकिस्तान के साथ देखिए, हमारे पास बहुत सारे वॉर्स हुए हैं, बहुत सारा इशू है और फादर सन का रिलेशन है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, India father Pakistan like son, तो ऐसा रिलेशन है पूरा। बट वही है कि थोड़ा बेटा बदतमीज हो गया है तो मानता नहीं है, ठीक है ना। बट कह सकते हैं ना, अब थोड़े से मजाक की बात है, अब बेटा बदतमीज हो गया लेकिन बाप का दिल तो बाप का दिल ही होता है ना, माफ करता रहता है कि चलो बेटा है। बट कोई नहीं, देखते हैं एक और इशू के बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे, ये है आपका सरक्रीक इशू। सरक्रीक क्या है आपकी, देखिए क्रीक है, क्रीक का मतलब एक आपके बिल्कुल ये पतली सी आपके गुजरात और जो पाकिस्तान के बीच में, देखिए ऐसे ये एक यहाँ पे क्या है, ये एक वाटर बॉडी है, ठीक है फ्रेंड्स, इसको क्रीक बोलते हैं, ठीक है, जो नैरो वाटर बॉडी है उसको क्रीक बोलते हैं और इसका नाम है सर क्रीक इश्यू, सर क्रीक। तो सर क्रीक क्या है, एक 96 किलोमीटर की स्ट्रिप ऑफ वाटर है जो कि डिस्प्यूटेड है, किस किस के बीच में, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। और ये आपका कहां पड़ता है, रन ऑफ कच्छ मार्शलैंड्स में पड़ता है, याद रखना रन ऑफ कच्छ मार्शलैंड्स में पड़ता है। ये क्रीक आपकी अरेबियन सी में जाके मिलती है एंड डिवाइड करती है कच्छ रीजन को, जो गुजरात का कच्छ रीजन है उसको डिवाइड करती है किससे, जो पाकिस्तान का सिंध प्रोविंस है। सर क्रीक का इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों इसके ऊपर इतना इशू है, क्यों क्यों पाकिस्तान नहीं छोड़ देता और क्यों इंडिया क्यों नहीं छोड़ देता, ठीक है, क्योंकि एक अच्छा फिशिंग रिसोर्स है और ये कंसिडर किया जाता है कि one of the largest fishing grounds in Asia. Creek, देखिए अब सबसे इंपॉर्टेंस आता है oil and gas concentration under the sea, जो कि अभी अनएक्सप्लॉइटेड है थैंक्स टू दिस डिस्प्यूट, क्योंकि अगर ये डिस्प्यूट नहीं होता तो पाकिस्तान अभी तक बेच के खा चुका होता, अगर इंडिया नहीं बोलता तो। अच्छा चलिए, जो डिस्प्यूट लाई करता है ये interpretation of maritime boundary lie issue क्या है, ये मैं आपको जब फिगर दिखाऊंगा इसकी, वो पाकिस्तान वाले कुछ बोलते हैं, इंडिया वाले अलग बोलते हैं, बट मुझे जहां तक लगता है इंडिया का पॉइंट ऑफ व्यू सही है विदाउट एनी बायसेस, ठीक है, कच्छ और सिंध के बीच में है। इंडिया के इंडिपेंडेंस से पहले जब इंडिया आजाद नहीं हुआ था तब क्या हुआ था, एक प्रोविंशियल रीजन, जो ये प्रोविंशियल रीजन है ये पार्ट था आपके बॉम्बे प्रेसिडेंसी का, बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी ना ब्रिटिश इंडिया में, तो उसका पार्ट था। बट जब इंडिया का आजादी मिली आपको 1947 में, तो सिंध आपका पाकिस्तान का पार्ट बन गया और जो कच्छ है गुजरात वाला वो आपका इंडिया का पार्ट रह गया।
तो जब ये ऐसा हुआ तो अब क्या हुआ था 1914 में, क्या हुआ था इंडिपेंडेंस से पहले? तो पाकिस्तान क्यों क्लेम करता है इस एंटायर क्रीक को? क्योंकि बॉम्बे गवर्नमेंट रेजोल्यूशन था 1914 का, जो कि साइन हुआ था आपके जो गवर्नमेंट थी उस टाइम पे सिंध की, ठीक है, आजाद भारत की बात नहीं कर रहे हैं हम, 1914 की बात कर रहे हैं 1947 से। और जो महाराजा थे आपके कच्छ के, राव महाराज थे वो कच्छ के, उनके और गवर्नमेंट ऑफ जो सिंध थी उनके बीच में एक आपका रेजोल्यूशन हुआ था 1914 का, जिस रेजोल्यूशन की वजह से जो अभी हम सर क्रीक के जो वाटर्स की बात करते हैं वो उन्होंने वो उन्होंने सिंध को दे दिए थे। किसको दे दिए थे? सिंध को दे दिए थे। और सिंध इंडिपेंडेंस के बाद कहाँ चला गया आपका, आजादी के बाद सिंध आजादी के बाद पाकिस्तान के पास चला गया। तो पाकिस्तान अभी भी वही बोलता है कि जो 1914 का बॉम्बे रेजोल्यूशन था उसकी उसके हिसाब से जो आपके सर क्रीक के वाटर्स हैं वो किसके अंडर होने चाहिए, सिंध के अंडर होने चाहिए। और सिंध पाकिस्तान का पार्ट है तो इसलिए अब ये सर क्रीक का जो वाटर है वो पाकिस्तान का होना चाहिए। बट वो तो आपके आजादी से पहले की ट्रीटीज थी ना, राजा महाराजाओं के बीच हुई थी, बट वो कैसे मान्य होंगी फ्रेंड्स। उसके बाद जब इंडिया 1914 में आजाद हुआ तो सब चीज नए तरीके से होनी चाहिए। तो अब इंडिया क्या सही बात करता है मैं आपको बताता हूं। एक इंटरनेशनल लॉ है अनक्लॉज, ठीक है, अनक्लॉज की एक एक, एक ट्रीटी होती है, यूएन की ऑर्गेनाइजेशन है जो आपके जो इंटरनेशनल वाटर्स होते हैं, जो सी वाटर्स होते हैं, उन पे ये लॉज बनाती है। इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग थालवेग प्रिंसिपल एक होता है, वहां पे बाउंड्री अगर किसी भी आप जो नेविगेबल चैनल है, जो आपका सी का एरिया है, वाटर वाला एरिया है, नेविगेबल चैनल, उसकी बाउंड्री कैसे फिक्स हो सकती है वो बताते हैं कि देखिए अगर आपका ये पूरा जो यहाँ पे ये पूरा नेविगेबल चैनल है तो इसकी बाउंड्री कैसे फिक्स होगी, इधर पाकिस्तान है इधर इंडिया है, तो भाई अब ये रिवर किसकी होगी पूरी, आधा आधा कर लीजिए जी, मिडल से पार्टीशन कर लीजिए, ये आधा पोर्शन इंडिया वाली साइड का इंडिया का और पाकिस्तान वाली साइड का पाकिस्तान का। तो इंडिया भी यही कहता है कि जी जो सर क्रीक का है आधा पोर्शन आपका आधा पोर्शन हमारा, ठीक है, which meant that it has divided between Sindh and Kutch, thereby India and Pakistan. तो मिडल बीच से कर लीजिए। अब इंडिया कहता है जी आधा वाटर आप ले लीजिए आधा हम ले लेंगे, नहीं पाकिस्तान कहता नहीं पूरा हमारा है। तो इंडिया ने इस चीज को यूज किया कंसिस्टेंटली, आर्ग्यू किया, आर्ग्यू करते हैं, हमेशा बोलते रहते हैं कि बाउंड्री फिक्स होनी चाहिए मिडल में, क्रीक के बीच में, आधा पानी हमारा आधा तुम्हारा। पाकिस्तान कहता है सर क्रीक तो नेविगेबल ही नहीं है, वहां पे तो आप नेविगेट ही नहीं कर सकते। बट इंडिया क्लेम करता है कि वो नेविगेबल है हाई टाइड में। जब आपका हाई टाइड आता है, सी लेवल राइज करता है, तब आप वहां पे नेविगेबल, आप नेविगेट कर सकते हैं, आप बोट्स लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो बाउंड्री कैसी होनी चाहिए, मिडल, मिड चैनल में होनी चाहिए। बट पाकिस्तान का कहना है कि नेविगेबल ही नहीं है तो बाउंड सारा की सारा पानी हमारा है। ये इशू चल रहा है फ्रेंड्स इसके ऊपर। देखिए क्या हुआ था 1965 वाला जो वॉर हुआ था, जब 1965 का आपका जो वॉर हुआ था तब भी आपका ये इशू आया था सर क्रीक का, और तब भी बहुत सारे राउंड्स हुए थे हमारे पास टॉक्स के, बातें हुई थी, बारह तेरह राउंड हुए थे, तब तब भी कुछ नतीजा नहीं निकला। उसके बाद 2012 में आखिरी राउंड हुआ था, ठीक है, बातों का सिलसिला जारी रहा था और 2012 में आखिरी बार बातचीत हुई थी इसके ऊपर, बट कुछ हल नहीं निकला है। अब भी वही जो पुरानी पोजीशन थी। ये देखिए गुजरात वाला पोर्शन आपको यहाँ दिख रहा है, छोटा सा जो पोर्शन दिख रहा है आपको अंदर जाता हुआ फ्रेंड्स, ये है आपका सर क्रीक। अब यहाँ देखिए ये क्या है, ये आपका पाकिस्तान का सिंध प्रोविंस है। ये नीचे वाला जो गुजरात का क्या है, रन ऑफ कच्छ है, कौन सा है, कच्छ प्रोविंस है। अब ये देखिए ये जो ग्रीन वाली लाइन आपको यहाँ पे दिख रही है, ग्रीन वाली लाइन दिख रही है, बिल्कुल ग्रीन वाली लाइन के ऊपर की साइड आप देखेंगे अगर, तो आपको पूरा की पूरा पानी किसका दिख रहा है, उधर पाकिस्तान वाली साइड है। अब पाकिस्तान कहता है ये ग्रीन वाली जो लाइन है कि ये बाउंड्री है, ग्रीन वाली लाइन से ऊपर वाला जो पोर्शन है बिल्कुल सारा पानी है, वो किसका है, पाकिस्तान का है, क्योंकि 1914 में जो आपका रेजोल्यूशन हुआ था वो उसके हिसाब से वो सिंध को दे दिया गया था, क्रीक जो क्रीक का जो पानी है वो सिंध का हो गया था। बट जब इंडिया कहता है कि नहीं जी हम तो थालवेग प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग करेंगे, अब ये जो रेड वाली लाइन दिख रही है इस क्रीक को बीच से डिवाइड करती है, मिडल से डिवाइड करती है। इंडिया कहता है नहीं आधा तुम्हारा आधा हमारा, मिडल से डिवाइड करो। तो ये सारा इशू चल रहा है फ्रेंड्स इसके ऊपर। अब उसके बाद हम बांग्लादेश का भी सीन देखते हैं। देखिए बांग्लादेश का सबसे ज्यादा बॉर्डर इंडिया से टच करता है, लॉन्गेस्ट है, याद रखना लॉन्गेस्ट है। Boundary has been determined under the Radcliffe award, और जो बाउंड्री डिटरमाइन हुई है ये रेड क्लिफ अवार्ड, मैंने बताया ना ईस्टर्न और वेस्टर्न पाकिस्तान, पहले वेस्टर्न ईस्टर्न पाकिस्तान था बांग्लादेश, तो रेड क्लिफ ने यहाँ डिलिमिट किया था, तो रेड क्लिफ अवार्ड है जिसने बंगाल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था, वही वाला। वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है, और ये सारी स्टेट्स इससे बांग्लादेश से लगती हैं, और तो 781 किलोमीटर ऑफ रिवराइन बॉर्डर होता है। देखिए बॉर्डर तो हमारा बहुत बड़ा है, बट ये इंक्लूड करती हैं कि 781 किलोमीटर्स का हमारे पास रिवराइन बॉर्डर भी, और आपको पता है बांग्लादेश से इशू चलता रहता है, पहले गंगा वाटर शेयरिंग पे था जो कि अब रिजॉल्व हो गया, ठीक है, वहाँ तो दीदी का भी रोल आया था। उसके बाद बहुत सारी और भी रिवर्स हैं जो अपने चैनल्स को शिफ्ट करती रहती हैं, जिसकी वजह से जो बाउंड्री डिस्प्यूट्स है वो भी इंडिया बांग्लादेश में चलते रहते हैं। चलिए अब एक आइलैंड है जिसको न्यू मूरे आइलैंड बोलते हैं, इस आइलैंड के बारे में भी देख लेते हैं क्या डिस्प्यूट है इस आइलैंड का। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए न्यू मूरे जो आइलैंड है ये आपका known as south Talpatti island भी कहते हैं इसको, और पुरभाषा आइलैंड भी कहते हैं बंगाली में। इसके नाम देख लीजिए कभी भी एग्जाम में आ गए, साउथ तलपाती आइलैंड, पुरभाषा आइलैंड। ये आपका अनइनहेबिटेड आइलैंड है, ऑफशोर सैंड बार आइलैंड है, याद रखिएगा ऑफशोर सैंड बार आइलैंड है, ठीक है। कहां पे? बे ऑफ बंगाल में। और कहां पे पड़ता है? Coast of Ganga Brahmaputra delta region में आइलैंड आपका पड़ता है। It emerged in Bay of Bengal in aftermath of एक भोला साइक्लोन आया था 1970s में।
ठीक है, भोला साइक्लोन आया था 1970s में, तो ये वहां पे ऊपर आया आपका, and disappeared around March 2010। मार्च 2010 में ये समुद्र के अंदर चला गया, डिसअपियर हो गया। ऑल्दो जो आइलैंड है वो इनहेबिटेड है, यहाँ पे कोई परमानेंट सेटलमेंट नहीं है, बट बोथ इंडिया और बांग्लादेश सॉवरेनिटी क्लेम करते हैं इसके ऊपर, बिकॉज यहाँ पे स्पेक्यूलेशंस हैं, कंफर्म नहीं हुआ है कि बहुत सारा ऑयल और नेचुरल गैस है इस रीजन में। इसकी वजह से देखिए कोई भी आइलैंड है तो वहां पे ऑयल और नेचुरल गैस की वजह से बहुत ज्यादा आपका क्लेम्स होता है, कई कंट्रीज फाइट करते हैं ये इन्हीं नेचुरल गैस और आइलैंड्स की वजह से। अब जो सॉवरेनिटी का इशू है यहाँ पे, ये पार्ट एक larger dispute over Radcliffe award जो दिया गया था, यहाँ पे जो मैरीटाइम बाउंड्रीज सेटल कर रहे थे इनके बीच में, तो यहाँ पे भी हुआ था। और एक बात और फ्रेंड्स मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये चलिए सबसे पहले तो हम न्यू मूरे आइलैंड की लोकेशन देखते हैं। देखिए ये जो लोकेशन है ना इसकी, ये लोकेशन है, ये जो आपका यहाँ ग्रे वाला पोर्शन है ये बांग्लादेश का है, ये आपका इंडिया का बंगाल वाला पोर्शन है, देख रहे हैं। तो इस पे तो ऑब्वियसली बात है, ये आइलैंड यहाँ आया है तो ये आइलैंड कभी नीचे चला आया था वाटर के, कभी ऊपर आया था, लेकिन गैस और ऑयल की वजह से आपका इसका क्या है रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए एक बात और देख लेते हैं, जो आइलैंड है ये कहाँ पे पड़ता है, हरिभंगा रिवर है, उसके माउथ पे आइलैंड पड़ता है। उसके बाद फ्रेंड्स ये जो आइलैंड है ये आ, क्लेम किया है आपका, देखिए बांग्लादेश भी इसे क्लेम करता है और इंडिया तो इसे क्लेम करता ही करता है, बट इसका अलग ही डिस्प्यूट चलता रहता है। किसके कंट्रोल में है, इंडिया के कंट्रोल में है जी। सोच लीजिए इंडिया बड़ा है, बड़ी कंट्री है तो इंडिया के कंट्रोल में है, ठीक है। Island was claimed by both India and Bangladesh, although neither country established any permanent settlement, क्योंकि ये ऊपर नीचे जाता रहता है, फ्लड्स आते हैं हर साल। तो इंडिया ने यहाँ क्या है हॉइस्ट किया है इंडियन फ्लैग 1981 में और एक टेम्पररी बेस बना दिया था बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस का, जहां पे आपके जो नेवल शिप्स हैं वो आपके आते जाते रहते हैं। और अभी किसके पास है ये, अभी इंडिया के कह सकते हैं कि इंडिया के पास है, बट बांग्लादेश कहता है ये हमारा है, इंडिया कहता है ये हमारा है। तो ये इशू है इस आइलैंड का। तो फ्रेंड्स अब हम बात करेंगे आपके म्यांमार की। जो म्यांमार है वहां पे बाउंड्री जो रन करती है रफली along the watershed between the Brahmaputra and Irrawaddy river, ठीक है। तो एक वाटरशेड है, जब हम ड्रेनेज सिस्टम पढ़ेंगे वहां मैं आपको वाटरशेड बताऊंगा क्या होता है, अच्छे से समझाऊंगा, इंपॉर्टेंट चीज है, वाटरशेड मैनेजमेंट है, वाटरशेड है, ठीक है, वाटर डिवाइड कह सकते हैं इसको, वाटर डिवाइड कह सकते हैं इसको। तो ये बाउंड्री जो इंडिया और म्यांमार की रन करती है ये ब्रह्मपुत्रा और इरावदी के बीच में जो वाटरशेड है वहां पे ये बाउंड्री आपको मिलती है। ये एक थिकले, थिकली फॉरेस्टेड रीजन से जाती है with Mizo hills, Manipur, Nagaland India की साइड्स में है, Chin hills, Naga hills, Kachin state on the Myanmar side, ठीक है। तो जो बॉर्डर है म्यांमार का वो 1468 किलोमीटर का है इन लेंथ, और एक ट्राई पॉइंट आता है, ट्राई पॉइंट मतलब जहां तीन कंट्रीज मीट करती हैं, ठीक है, इंडिया, म्यांमार और किसका, चाइना का। अगर हम नॉर्थ से देखें तो इंडिया, म्यांमार और चाइना का ट्राई पॉइंट आएगा। अगर हम फिर नीचे जाते हैं ना, साउथ में जाते हैं, तो यहाँ पे ट्राई पॉइंट है इंडिया, आपका चाइना एंड म्यांमार का। नीचे आपका ट्राई पॉइंट है इंडिया, बांग्लादेश एंड म्यांमार का। चलिए फिगर में भी दिखाऊंगा। तो ये है आपका म्यांमार का बॉर्डर्स। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये आपको म्यांमार का बॉर्डर दिख रहा है। अगर हम ऊपर देखते हैं अरुणाचल प्रदेश के पास, देखो ये देखो, ये आपको बॉर्डर मिलेगा इंडिया का, चाइना का एंड म्यांमार का ट्राई पॉइंट। और नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो ये बॉर्डर मिलता है, ये, ये जो ट्राई पॉइंट है, ये, ये है आपका इंडिया, बांग्लादेश एंड किसका है, म्यांमार का। तो समझ गए, मैंने कहा था watershed between Brahmaputra and Irrawaddy river, वहां बाउंड्री होती है इंडिया और म्यांमार की। चलिए आगे फ्रेंड्स, एक चीज मैंने स्किप कर दी कि हमारे पास अफगानिस्तान से भी बॉर्डर टच होता है, वो कहाँ होगा, जम्मू कश्मीर में। ये देखिए आपको यहाँ दिख रहा है, ये आपका अफगानिस्तान है। तो देखिए जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है वहां से हमारा अफगानिस्तान का ये देखो ये वाला बॉर्डर है, यहाँ से ये टच हो रहा है। बाकी अफगानिस्तान का बॉर्डर और कहीं टच नहीं होता है, खाली जम्मू कश्मीर में, और वो भी जो अभी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है। कश्मीर तो हमारा ही है ना, बस कब्जा पाकिस्तान ने रखा है, तो अफगानिस्तान का बॉर्डर भी टच होता है। सब लास्ट कंट्री बच गई है, वो है हमारी श्रीलंका। देखिए इंडिया खाली only neighbour of Sri Lanka separated by Palk Strait, और कोई नेबर ही नहीं है श्रीलंका का जी, इंडिया ही नेबर है। इंडिया एंड श्रीलंका सेपरेट होते हैं each other by Palk Strait. Dhanushkodi on Tamil Nadu coast, कितने दूर है, 32 kilometre away from Talaimannar in Jaffna peninsula in Sri Lanka, and these two points are joined by a group of islets forming Adams Bridge. ये एडम्स ब्रिज क्या है आप सबने सुना होगा, रिलीजियस सेंटिमेंट्स भी इसके साथ जुड़े हुए हैं। चलिए दिखाते हैं आपको। सबसे पहले तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे दो तीन चीजें दिखाऊंगा। पहले दिखाऊंगा आपको पाक स्ट्रेट, जो इंडिया और श्रीलंका को, ये देखिए यहाँ पे इंडिया और श्रीलंका को जो ये आपका सेपरेट करता है ना, ये पाक स्ट्रेट है। पाक स्ट्रेट ये स्ट्रेट है आपका between Tamil Nadu of India and Jaffna district, जो आपका नॉर्दर्न प्रोविंस में है, कहाँ पे, श्रीलंका में। ये आपके बे ऑफ बंगाल को कनेक्ट करता है नॉर्थ ईस्ट में, यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट पोर्शन में बे ऑफ बंगाल को कनेक्ट करता है with Palk Bay in south west. Palk Bay आपका यहाँ आ जाता है, ठीक है, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। इसकी डेप्थ वगैरह ज्यादा नहीं है, बट बहुत सारी रिवर्स है इंक्लूडिंग वैगई रिवर, ये तमिलनाडु की रिवर है वैगई, ठीक है, वो भी यहाँ ड्रेन करती है। ये जो स्ट्रेट है वो आफ्टर रॉबर्ट पार्क, जो कि गवर्नर थे मद्रास का ड्यूरिंग कंपनी राज। देखिए कब थे, 1755 और 1763 के टाइम में ये आपके कंपनी जो ब्रिटिश कंपनी है वहां के गवर्नर थे रॉबर्ट पार्क मद्रास के, उनके नाम पे रखा गया ये। और यहाँ पे देख सकते हैं आप पार्क स्ट्रेट की लोकेशन। उसके बाद फ्रेंड्स फिर हम यहाँ देखते हैं कि ये जो पाक बे है ये इन द सदर्न एंड है। यहाँ पे एक चेन है लो आइलैंड्स की, रीफ शोल्स की, जो कि हम क्या कहते हैं, जिसको एडम ब्रिज कहते हैं। अब ये एडम ब्रिज की बात करें तो हिंदू माइथोलॉजी में इसको राम सेतु कहा गया है। जब राम आपके, श्री राम जो है आपके, ठीक है, वहां गए थे, लंका गए थे और उन्होंने एक राम सेतु बनाया था टू क्रॉस दिस ओशन, तो उसको राम सेतु कहा गया था। ठीक है, ये जो एक्सटेंड करती है Dhanushkodi on Pamban island, also known as Rameswaram island. Pamban island important है फ्रेंड्स, ये धनुषकोडी वहां जगह है, वहां से एक्सटेंड करती है इन तमिलनाडु एंड देन एक मन्नार आइलैंड है in Sri Lanka. The Rameswaram island is linked to the Indian mainland by Pamban bridge. अब यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूं पूरा ये क्या है, इसका क्या सीन है। देखिए ये वाला जो आइलैंड है आपका, ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये। इंडिया का ये यहाँ पे रामेश्वरम आइलैंड हो गया, ये पंबन ब्रिज हो गया, ये वाला पंबन ब्रिज हो गया आपका, ठीक है, धनुषकोडी जगह हो गई बिल्कुल इसके टिप पे, और ये आपका तलाय मनार हो गया, ये मन्नार आइलैंड है किसका आपका, ये आपका श्रीलंका का आइलैंड है, ठीक। अब यहाँ पे देखिए आइलैंड आइलैंड्स हैं, ये आपका एडम्स ब्रिज, जिसको हम क्या बोलते हैं, राम सेतु भी बोलते हैं। अगर आपको याद हो, यू रिमेंबर, कांग्रेस के टाइम पे ये बात चली थी कि इस जो ये राम सेतु है ना हमारा, इसको हम तोड़ देते हैं, ठीक है, ये जो इतना है हमारा, इसको हम तोड़ देते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं, क्योंकि जो शिप्स अभी पूरा श्रीलंका के घूम के जाते हैं एंड देन इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पे आते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है और फ्यूल भी वेस्ट होता है। तो शिप्स क्या करेंगे, यहाँ से आएंगे और इंडिया के कहाँ चले जाएंगे, ईस्टर्न कोस्ट पे आपके चले जाएंगे, टाइम भी बचेगा आपके, कुछ डेज भी बच जाएंगे और आपका फ्यूल भी बहुत ज़्यादा बच जाएगा। बट इसका जो इकोलॉजिकल जो सिग्निफिकेंस है बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे मेराइन स्पीशीज, जो मेराइन डाइवर्सिटी है वो इतनी ज़्यादा है, अगर इसको तोड़ा गया तो जो इकोलॉजिकल इंपैक्ट होगा वो बहुत ज़्यादा होगा, नेगेटिव होगा बहुत ज़्यादा ओशन डाइवर्सिटी के लिए, मेराइन डाइवर्सिटी के लिए। तो इस वजह से भी और बाकी रिलीजियस सेंटिमेंट्स भी इसके साथ जुड़े हुए हैं, राम सेतु है, तो इसे फिर बाद में इसे तोड़ा नहीं गया। बाकी ये आप एक बार देख लीजिए, ये है, ये देखिए ऊपर वाला जो है, इसके जो पाक एडम्स ब्रिज के ऊपर वाला है वो है आपका पाक बे, ठीक, इसको बोलते हैं पाक बे। और जो आपके आपका एडम्स ब्रिज जिसको हम राम सेतु बोलते हैं, ये फ्रेंड्स आपका बहुत पहले बना था, अभी कहाँ चला गया, अब आपका सी लेवल राइज कर गया है, ठीक है, जब से सी लेवल राइज किए तो ये सी के नीचे चला गया है। चलिए आगे चलते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए आप इस फिगर में भी देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ये गल्फ ऑफ मन्नार दिख रहा है, ठीक है, ये पाक बे, ये जो ऊपर वाला ये जो पोर्शन है ये ये पाक बे है, क्या है ये, पाक बे है, ये गल्फ ऑफ मन्नार यहाँ पे दिख रहा है आपको, ठीक है। चलिए मैं आपको एक दो चीजें और दिखाता हूँ इंडिया श्रीलंका के कॉन्टेक्स्ट में। देखिए यहाँ पे आपका ये आपको लकादीप सी भी मिलेगा, ये लक्षद्वीप सी या लकादीप सी, ये वाटर बॉडी है आपका जो कि बॉर्डर करता है आपके इंडिया को, ठीक है, including its Lakshadweep island, Maldives भी इसमें आता है, श्रीलंका भी इसमें आता है। ये आपका कहाँ है, साउथ वेस्ट ऑफ कर्नाटका में located, to the west of Kerala and to the south of Tamil Nadu. ये जो सी है इसके स्टेबल वाटर टेम्परेचर्स रहते हैं, मैराइन लाइफ में रिच है। गल्फ ऑफ मन्नार देखिए यहाँ पे है, 3600 स्पीसीज को होस्ट करता है। उसके बाद ये सारी चीज़ें आप यहाँ देख सकते हैं, मंगलुरु, त्रिवेंद्रपुरम, टुटिकोर, कोलंबो, ठीक है, कन्याकुमारी, सदर्न मोस्ट टिप है पेनिनसुला इंडिया का, इस सी को बॉर्डर करते हैं। अगर हम इस सी की भी बात करते हैं ना फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ये सी भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये देखिए ये आपका सी है, ठीक है, तो यहाँ पे ये लक्षद्वीप सी कहाँ आता है, ये मालदीव्स में आते हैं। मालदीव्स की कैपिटल आपकी माले, श्रीलंका की कैपिटल आपकी कोलंबो। ये आपका यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार हो गया। गल्फ ऑफ मन्नार आपको पता है बहुत बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व भी है, और मैपिंग की क्लास में आपका पूरा डिटेल में कवर भी कराएंगे अभिनव सर। IAS corridors की मैपिंग वीडियो देखो, ठीक है। तो ये यहाँ मुझे आपको इतना बताना था आज के लेक्चर में, और आज का जो लेक्चर है आपका वो यहाँ पे होता है आपका खत्म। तो चलिए फ्रेंड्स, आपके लिए क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपको आज के लेक्चर में दे देता हूं। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, देखिए जो हमारे पास गल्फ ऑफ मन्नार आपका बायोस्फीयर रिजर्व है, गल्फ ऑफ क्या मन्नार, ठीक है, गल्फ ऑफ मन्नार में आपका सबसे फेमस जो मैराइन एनिमल मिलता है, ठीक है, मराइन एनिमल मिलता है गल्फ ऑफ मन्नार में, उसका नाम बताइए। कमेंट कीजिए और मुझे गल्फ ऑफ मन्नार में सबसे फेमस मैराइन एनिमल का नाम बताइए। बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है और आपके शायद यूपीएससी में भी आ चुका है। उसका नाम बताइए मुझे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए मिलते हैं फ्रेंड्स आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, जहां हम देखेंगे कि रॉक फॉर्मेशन जो भी द्रविडियन, आर्कियन जो भी टाइम्स है वो सारा हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, टेक।